नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम। मैं nidhi shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने सूर्य के राशि परिवर्तन की जानकारी लेकर उपस्थित हुई हूँ। वर्तमान में सूर्य अपनी सम राशि कर्क में विराजमान है और 16 अगस्त को वे अपनी खुद की राशि सिंह में प्रवेश करने वाले हैं। वहां पर सूर्य स्वग्रही हो जाएंगे और ये सिंह संक्रांति है, क्योंकि सूर्य जो राशि परिवर्तन करते हैं तो उन्हें हम संक्रांति के नाम से जानते हैं। सूर्य ग्रहों के राजा है। अगर वे अपनी ही राशि में आ रहे हैं तो उसका लाभ सीधे सीधे तौर पर सिंह राशि वालों को तो मिलेगा ही, पर सूर्य जिनके उच्च के हैं, जिनके स्वग्रही हैं, जिनकी कुंडली में या फिर गोचर में बहुत अच्छी पोजीशन में बैठे हैं, उन सभी राशियों के लिए सूर्य के इस राशि परिवर्तन का बहुत अधिक अच्छा और सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। अब क्या प्रभाव सभी राशियों पर पड़ने वाला है उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं सूर्य का राशि परिवर्तन, और साथ में मैं आपको बताऊंगी सूर्य के इस राशि परिवर्तन के कारण अगर आपका सूर्य नेगेटिव हो रहा है तो उसके उपाय, और पॉजिटिव हो रहा है तो भी आपको क्या उपाय अपने सूर्य को मजबूत करने के करने चाहिए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी mesh rashi से। आपके लिए सूर्य है पंचम भाव के स्वामी। पंचमे सूर्य आपको बहुत ही ऊर्जा प्रदान कर रहे हैं। इस समय आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ही अप रहेगा, आपके काम फटाफट से होते चले जाएंगे। विद्यार्थी वर्ग के लिए ये समय बहुत अच्छा रहने वाला है। शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन से जुड़ी हुई समस्याएं खत्म हो जाएगी। वहीं मेडिकल के छात्रों के लिए ये समय उत्तम परिणामों से भरा रहेगा। कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटी भी आपको मिल सकती है। यदि आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं और कोई एग्जाम होना है तो वो एग्जाम आपके लिए एक्सीलेंट जाएगा, यानी उसमें सिलेक्शन होने के चांसेस आपके बहुत अच्छे बनते हुए दिखाई देंगे। साहित्य, लेखनी, कला से आप जुड़े हुए हैं तो डेफिनेटली ये समय आपकी प्रसिद्धि को बढ़ाएगा। आपको अपने कार्यों के लिए सम्मानित भी किया जा सकता है। संतान की तरफ से भी ये समय आपको शुभ समाचार दिलवाएगा। सूर्योदय के समय सूर्य देव की पूजा आराधना करें और ओम गृणी सूर्याय मंत्र का जाप करें। इससे आपका सूर्य और अधिक प्रबल होगा और और अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट देगा। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि के लिए सूर्य चतुर्थ भाव के स्वामी हैं और अपने ही घर में स्वग्रही हो रहे हैं। सूर्य का चतुर्थ भाव में स्वग्रही होकर बैठना आपके सुखों को बढ़ाएगा।
प्रॉपर्टी से संबंधित विवादों का निपटारा हो जाएगा। इस समय अगर आप गेहूं की खेती कर रहे हैं तो किसान वर्ग के लिए खेती बाड़ी में बहुत अच्छी फसल उगने वाली है। आपको उत्तम लाभ और उत्तम दाम इसके मिलेंगे। वहीं ये समय आपके सामाजिक मान सम्मान को बढ़ाएगा। मातृ पक्ष से आपको आर्थिक लाभ भी मिलेगा। आपकी प्रसिद्धि और नाम बढ़ता हुआ दिखाई देगा। नित्य सूर्य देव की पूजा आराधना करें और सूर्योदय के समय आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ जरूर करें। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपके लिए सूर्य हैं तृतीय भाव के स्वामी और अपने ही घर में स्वगृही होकर बैठे, जो कि आपके बल और पराक्रम को बढ़ा रहे हैं। इस समय आप हॉबी से प्रसिद्धि, नयम, फेम सब प्राप्त करेंगे। सोशल मीडिया पर आपके वीडियोस वायरल हो सकते हैं। रातों रात आप बहुत अच्छे फेम पाते हुए दिखाई देंगे। छोटे भाई बहनों के साथ में आपकी ट्यूनिंग और अधिक बेहतर हो जाएगी। पैतृक संपत्ति संबंधी विवादों का निपटारा आपके पक्ष में जाएगा और अगर आप पैतृक व्यवसाय साथ में करते हैं तो उसमें भी आप मिलकर अच्छा लाभ और अपने व्यवसाय को एक ब्रांड लेवल पर ले जाकर खड़ा कर देंगे। इस समय अधिकारियों से भी आपको एप्रिसिएशन मिलेगा। आपको यानी इस राशि के जातकों को नित्य सूर्यदेव की पूजा आराधना करनी चाहिए और आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ जरूर करें। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि के लिए सूर्य सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं और सेकंड हाउस यानी धन का स्थान, जो कि धन में वृद्धि करेगा, क्योंकि सूर्य अपने ही घर में बैठे हैं तो वो रोजमर्रा के लाभ में भी वृद्धि करेंगे। सेल्फ कॉन्फिडेंस अप रहेगा। कुछ रिस्की काम में बड़ी सफलता प्राप्त होगी। कोई बड़ा अटका हुआ काम भी आपका सफल हो जाएगा। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। समाज में आपको सम्मानित भी किया जा सकता है, कहीं चीफ गेस्ट बनाकर बुलाया जा सकता है। और इस समय आप की रणनीति आपके बहुत अधिक काम आएगी। सूर्योदय के समय आपको सूर्य देवता को रोजाना जल चढ़ाना चाहिए। साथ ही रविवार के दिन गुड़ का दान जरूर करें। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि के लिए सूर्य आपके राशि स्वामी अपने ही घर में स्वग्रही हो रहे हैं। आप इस समय बहुत अधिक तेजवान नजर आएंगे। कई फॉलोवर्स आपके बढ़ सकते हैं। आपका प्रभाव क्षेत्र बढ़ेगा। आप जो भी बात कहेंगे वो सत्य साबित होगी। लोगों पर आपकी छवि बहुत ही पॉजिटिव बनती हुई दिखाई देगी। इस समय सामाजिक कार्यक्रमों में आप बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। वहीं इस समय आप जो भी कार्य हाथ में लेंगे उसमें उत्तम सफलता के योग बनेंगे। गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए लोगों को प्रमोशन और इंक्रीमेंट भी मिल सकता है। गोचर के दौरान केसरिया रंग के कपड़े ज्यादा पहने, खासकर रविवार के दिन इसे जरूर धारण करें। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपके लिए सूर्य ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड हैं और ट्वेल्थ हाउस में ही स्वग्रही हो रहे हैं। यहाँ ये खर्चों का स्थान होता है, यहाँ थोड़ा सा मनी मैनेजमेंट बिगड़ सकता है, परंतु आपको नुकसान की स्थितियों से सूर्यदेव बचाएंगे क्योंकि वे अपने ही घर में बैठे हैं। जो बिजनेस क्लास लोग हैं उनको बिजनेस में बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इवन अब्रॉड से विदेशी करेंसी मिलने की प्रबल संभावना बनी हुई है, जिससे आपके लाभ की स्थितियां और अधिक अच्छी होगी और फाइनेंशियली आप ज़्यादा सिक्योर होते हुए दिखाई देंगे। आपको यानी इस राशि के जातकों को रविवार के दिन किसी जरूरतमंद व्यक्ति को गुड़ और चने का दान करना चाहिए। अब आते हैं तुला राशि पर। आपके लिए सूर्य इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड हैं और अपने ही घर में स्वग्रही हो रहे हैं। ये होता है प्रॉफिट का स्थान। ओवरऑल लाभ आपको बहुत अच्छा मिलेगा। सामाजिक मान सम्मान में तो बढ़ोतरी होगी, वहीं सामाजिक कार्यक्रमों में आप अपने परिवार के साथ बढ़ चढ़कर हिस्सा भी लेंगे। यहाँ कुछ वीआईपीज आपके सर्कल में जुड़ सकते हैं। कुछ बड़े राजनेता या गवर्नमेंट के उच्च अधिकारी आपके सर्कल में जुड़ेंगे, जो कि आगे चलकर आपको अपने बिजनेस में बहुत अच्छा लाभ दिलवाएंगे। वहीं इस समय कुछ अटके हुए काम भी फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। अचानक धन लाभ की परिस्थितियां भी बनेगी। सूर्य देव का आशीर्वाद पाने के लिए आपको अपने पिता की सेवा करनी चाहिए और पिता से सदैव संबंध अच्छे बनाकर रखें। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपके लिए सूर्य टेंथ हाउस के लॉर्ड हैं और टेंथ हाउस में स्वग्रही हो रहे हैं। गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए लोगों के जीवन में आ रही सारी अड़चनें अब खत्म हो जाएगी। आपकी इच्छाएं पूर्ण होगी, आपके काम बनने लगेंगे, अधिकारियों से आपके संबंध और अधिक प्रगाढ़ होंगे, मनचाही ट्रांसफर और प्रमोशन के योग बनेंगे। वहीं इस समय इलेक्ट्रॉनिक बिजली का अगर आप काम करते हैं या फिर मेडिकल से जुड़े हुए हैं, यानी फार्मेसी या फिर कोई डॉक्टर है या आपका क्लिनिक है, हॉस्पिटल में आप अच्छी पोस्ट पर हैं, तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा लाभ इस समय प्राप्त होगा। पिता से भी आर्थिक लाभ मिलेगा। नित्य सूर्य पूजा के समय अपने माथे पर नारंगी चंदन का तिलक लगाएं और रविवार के दिन नारंगी रंग के वस्त्र जरूर धारण करें। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि के लिए सूर्य है नवम भाव के स्वामी और अपने ही घर में स्वग्रही हो रहे हैं। ये समय आपको अचानक धन लाभ की स्थितियां दिलवाएगा। लॉटरी खुलने के योग बनेंगे। रिस्की कामों कामों में किया गया इन्वेस्टमेंट आपके लिए लाभदायक साबित होगा। गवर्नमेंट जॉब की तलाश कर रहे हैं तो वो जॉब आपकी लग जाएगी। वहीं जो युवक युवतियां नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी तलाश खत्म हो जाएगी। नया स्टार्टअप शुरू करने के लिए फंड की व्यवस्था हो जाएगी। इस समय अटका हुआ प्रमोशन भी मिलने के प्रबल योग बनेंगे। वहीं आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा।
नियमित रूप से रोजाना उगते हुए सूरज को जल से अर्घ दें और सूर्य को नमन करते हुए सूर्य बीज मंत्र का जाप करें। अब आते हैं मकर राशि पर। आपके लिए सूर्य अष्टम भाव के स्वामी और अष्टम भाव में ही स्वग्रही हो रहे हैं। यहाँ पर सूर्य बैठकर आपकी समस्याओं को कम करेंगे, रोजमर्रा के रूटीन के कामों में जो अड़चने आ रही है उन्हें सॉल्व करेंगे। इस समय आप बहुत शांति से फोकस होकर अपना कार्य कर पाएंगे। इस समय गुप्त शत्रु आपको परेशान नहीं कर पाएंगे। आपको अजनबियों पर ज्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए। अपने आत्मबल के दम पर आगे बढ़ें। नित्य सूर्य देव को अर्घ दें और दूध और जल से उनकी उपासना करें। सूर्य देव का आशीर्वाद इससे प्राप्त होगा। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपके लिए सूर्य सप्तम भाव के स्वामी और अपने ही घर में बैठे हैं और स्वगृही होकर बैठे हैं। बहुत शानदार स्थिति इस समय सूर्य की देखने को मिलेगी। यहाँ पर बिजनेस क्लास लोगों के लिए ये समय उन्नति और तरक्की का रहेगा। इस समय जो आपने अपने बिजनेस को लेकर सपने देखे हैं वो ड्रीम्स आपके फुलफिल होते हुए दिखाई देंगे। वहीं लाइफ पार्टनर का पूरा सपोर्ट मिलेगा, उनसे आर्थिक लाभ भी प्राप्त होगा। कोई बड़ी इच्छा पूर्ण हो जाएगी और कोई आपकी मनचाही खोई हुई वस्तु आपको पुनः प्राप्त हो जाएगी, जिससे आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। रविवार के दिन आपको गौ माता को गुड़ खिलाना चाहिए। घर के बड़े बुजुर्गों की सेवा करें और उनका सम्मान करें। आते हैं मीन राशि पर। आपके लिए सूर्य है सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड, यानी रोग ऋण रिपु का स्थान है। यहाँ पर ऋण से आपको मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से भी आपको मुक्ति मिलेगी। इस समय हेल्थ इश्यूज सारे रिजॉल्व होंगे और आप अपने आप को एनर्जेटिक और फिट महसूस करेंगे। ननियाल से आपको गुड न्यूज़ प्राप्त हो सकती है। वहीं इस समय आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी अप रहेगा। रुपए पैसों से संबंधित लेन देन के कार्यों में सजग रहें और ऋण की स्थितियों से मुक्ति मिलेगी। सूर्य देव की आराधना के समय नित्य ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें और उगते हुए सूर्य को जल जरूर अर्पित करें। तो ये है सभी बारह राशियों के लिए सूर्य के राशि परिवर्तन के रिजल्ट। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें 8955658362।